दो उद्यों की बात हर लोग कर रहे हैं वो है सराब माफिया और बालू माफिया जहां पर चले जाईए सराब का अवैद कारोबार करने वाले लोग हर गाउं में इस सरकार ने पैदा कर दिया है सराब बंदी के नाम पर सराब का दुकाम बंद हो गया लेकिन घर-घर होम डिलेवरी चालू हो गया और सराब के इस कारोबार में नए लड़के लगे हुए हैं और हर गाउं में जो लोग बता रहे हैं कि लोग मोटरसाइकल खरीद के इवें युवा के साथ साथ जो लड़कियां हैं वो भी कई गाउं में लोग बताते हैं कि सराब के अवैद कारोबार में लोग लगे हुए हैं हर साल बिहार सरकार का बिहार के लोगों का सराब बंदी के वज़े से 20 हजार करोड रुपे का नुक्सान हो रहा है और ये पैसा जा कहा रहा है ये पैसा जा रहा है पुलिस के हाथ में प्रसासन के हाथ में सराब माफिया के हाथ में गाउं गाउं में एक और समस्या तराम माफिया के साथ साथ एक और जो माफिया बिहार में अभी सबसे ताकतवर है वो है बालू माफिया जहां पर आप जाईए बालू का बड़े अस्तर पर कारोबार हो रहा है हजारो करोर रुपया सरकार का चोरी करके बिहार के लोगों का चोरी करके पुलिस और प्रसासन क की मदद से अवयद बालू का कारोबार पूरे बिहार में चल रहा है इस पूरे पद्यात्रा के दोरान जो लोगों ने तीन सबसे जादा सब्द मुझे बताए वो पहला सब्द है अपसर साही बिहार में लोग अपसरों से परेसान है जहां पर जाईए लोग बिधायक को MP को गालिये दे रहा है फिर हम लोगों से पूशते हैं कि अच्छा भया आप इतना नराज है तो जीत क्यों रहे तो काता है क्या करे भया भी कल्पे नहीं है इनी को देना पड़ता है आप ये बताईए कि अगर लोग इतना नराज है अपने बिधायक से तो बिध समस्तिपूर जहां से करपूरी ठाकुर जी के ये जमीन है पूरे राज जी का नेत्रित्व किया समस्तिपूर ने और आज आपकी दसा ये है समस्तिपूर जिला की कि दोस में से दोसों विधायक समस्तिपूर के बाहर का है और दोनों MP लोग समा सदस्य भी समस्तिपूर के पूरे 35 लाह के अबादी में समस्तिपूर में एक भी काबिल आदमी नहीं है अगर आप बैशाली के मुझभः पूर आदमी को के बोट दीजेगा उसको क्या मतलब है समस्तिपूर से आया बोट लिया चला गया आपने बोट दे दिया मोदी जी का चेहरा देखके आपने बोट दिया उसको भी मालूम है कि आप तो काम के लिए नहीं बोट दिये आप तो हिंदू बनके बोट दिये आप तो जात के लिए बोट दिये आपने इसलिए बोट दिया कि उनके बाबुजी लालू प्रसाद यादो जी है कि राम बिलास पासवान जी है तो अभियान दे